नमस्का दोस्तों एक बैर फिर से आपका हादिक स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल दुनिया सपनों की और दोसों सपनों की सीरीज में आज का हमारा जो टॉपिक है वह यह दि आपको सपने में मोर पंख मिलता है या फिर आप मोर पंख देखते हैं तो इसका क्या अर्थ होता है सपने में मोर पंख मिलने का क्या मतलब होता है यह सपना आपके जीवन पर क्या प्रभाव डालता है तो आई ही दोस्तों जानते हैं आपको क्यूं दिखाई देता है यह किसी वेक्ति को ऐसा सपना आता है तो क्यूं आता है और इस सपने का उस वेक्ति के जीवन पर क्या प्रुभाव पड़ता है तो आई ही जानते हैं दोस्तों यदि को इवक्ति सपनी में देखता है कि उसे मौरपंख मिलता है तो यह एक बहुत ही साकारात्मक और शुब सपना माना जाता है क्योंकि मोरपंख भगवान कृष्ण को काफी प्रिय होता है और भगवान क्रिश्न को प्रेम का प्रतीक भी मान जाता है इसलिए सपने में मौरपंख मिलना एक अच्छा सपना मान जाता है यदि किसी विक्ति को सपने में मौरपंख मिलता है तो इसका अर्थ होता है कि आने वाले समय में आपको कही न कहीं से आर्थिक लाव हो सकता है और साथ ही आने संखेत होता है में अमरॉ पंक्ख मिलना सुख सांति का प्रतीद भी माना जाता है इसलिए यह आप ऐसे सपना देखते हैं तो यह आपके लिए काफी अच्छा माना जाता है तो दोस्तों मैं आशा करती हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो पीछ वीडियो को लाइक शेयर और सुब्सक्राइब करना ना भूले नमस्कार दिस्तों